हेलो फ्रेंड्स, वेरी वर्म वेलकम टुल्क अकेडेमी, आई होप तमें बद्धा दमरा घरे एक्जामनी प्रिपरेशन करता हाशो अने हेल्दी हाशो, तो आज साथे आज ये बड़ार भुणो जे करेंट अफैर्स नो लेक्चर छे, ते स्टार्ट करीशू अने आजनो जे आपने पेल्लो टोपिक भणवा आनो छे, ते फेबरुरी प्लस मार्च ना जे करेंट अवेर्स छे, ते आपने कंटीन्यू करीशू प्रतम जे आपनो आजनो टोपिक छे, ते चे, UN Human Rights Council बराबर United Nations नी Human Rights Council विशे, आपने थोड़ी महीदी मेडवानी छे, ने केम समाचार मा छे, ते आपने जोवानू छे तो पेल्ला ये जोव लिए है केम समाचार मा छे, नानो जे टूको नाम छे, ते चे, UNHRC, बराबर ताजे तर्मा United States से जाहरात करी छे, के United Nations नी Human Rights Council मा ते फरिती जोड़ा छे, जे तेने 2008 मा छोड़ी दी दियादी, तो 2008 मा जे समाए, डोनाल्ड ट्रम्प, USA ने रास्टर ते समाए, गणा बदा डिस्प्यूट्स ने कारणे, USA गणा वर्षो बाद UNHRC छोड़ी दी देली हादी, बारा बरेगलेनों सभ्या पद जे हादू ते वमने छोड़ी दी देलू, आव परांत UNHRC नी साथे साथे USA, WHO पन छोड़ी दी देलू, World Health Organization, WTO ने छोड़वानी पन धमकिया बेली, पैरिस अग्रिमेंट जे, परियावरण ने बचा हुआ माठे नी जे देशो वच्चे नी जे संधी छे, तो ए संधी माठी पन USA पोतानों नाम परत लेली देलू, हवे जयारे नवेंबर बहाजार वीस मा, USA मा रास्ट्रपदी नी चुटनी थाई चे, अने रास्ट्रपदी बदला आया चे, अने जो बाइडे ने नवा रास्ट्रपदी तरीके चुटा आया चे, जे वाइस प्रेसिडेंट चे, तेचे कमला है रिस, जे एशियन मूड ना चे, तो तेओ या निर्णाई कर्यो चे के USA फरी पाच्छू UNHRC मा जुडा चे, परन UNHRC मा जुडावू पड़ चे, त्यार बाद, जे नेक्स्ट टाम मा चुटनी थशे, त्यारे USA ने चुटवा मा आउशे. Human Rights Council संयूक्त रास्ट्र नी एक एवी आंतर सरकारी संस्था चे, जे विश्व बर्मा मानवादिकार न प्रमोशन अने संरक्षन ने मजबुत करवा माटे काम करे चे. बराबर, नाम परती जा पड़ने खबर पड़ी जाएजे के Human Rights माटे काम करती जे संस्था चे, थे चे UNHRC. सी, काउंसिल नी रचना United Nations General नी असेंबली द्वारा, जेने अपने UNGA तरीके ओड़ाखिये चे, तो ये UNGA द्वारा 2006 मा करवा मावे यदी, आ पहल्ला पड़ना संस्था हाथी, पने यनू नाम अलग हाथू, पहल्ला यनू शू नाम हाथू, तो यनू नाम हाथू, United Nations Human Rights Commission. बराबर तो आने मानवधिकार परना United Nations Commission ना पूर्वा आयोग नी जग्या लिदी हाथी, आने मानवधिकार माटे ना उच कमिश्नरे लेगे चे, OHCHR नी कचेरी चे, तेने जहवे UNHRC नी कचेरी धरीके उप्योग करवा मा आवे चे, OHCHR नू मुख्यमतक Switzerland ना जिनीवा मा एटले के, एटले के, UNHRC नू मुख्यमतक कई जग्या है चे, Switzerland ना जिनीवा मा चे, सब्यो कोण कोण चे ना, तो ते संयूक्त रास्ट्र ना सुल्ताडी स सब्या देशों नी बनेली एक संस्था चे, एजन्सी चे, जे UN General Assembly, एटले के UNGA द्वारा चुटाई चे, संयूक्त रास्ट्र नी सामान्य सभा, तेने आपड़े शूना मा पिशू UNGA, UNGA मानभादिकार ना प्रमोशन अने संरक्षन मा, उमेद्वारो ना राज्यो ना योगदान, तेमाज आब आब आबत मा तेमनी स्वैचिक प्रतिग्याओ अने प्रतिबद्यदाओ ने ध्यादमाल है ज देश त्यारे चूटाई शके, जयारे युनाइटेड नेशन्स नी जे सामान्य सभा छे, ते वू मानती होई, कि आ देश पोताने मानवादी कारो ना जे नियम हो छे, तेने बहु स्ट्रोंगली फॉलो करे छे, काउंसिल ना सभ्यपद समान भोगोलिक वित्रण पर आधर दुनिया ना ते बद्धा ने सर्कू रेप्रेजेंटेशन मडी रहे तेमनी वस्ति प्रमाने, एरी ते जे युनाइटेड नेशन्स उन राइट्स काउंसिल ने जे बैठको छे, ते नक्की करवा मावी छे, आफ्रीकन स्टेट्स माथी तेर बैठको छे, एशिया पैसिफ राज्यों माटे 6 बेठाको राखवामा आवी छे काउंसिल ना सब्यो त्रोन वर्ष ना समय गाडा माटे सेवा आपे छे औने सतत बे वार सेवा आप्या बची थातकालीक फरी थी चूटणी माटे पात्र नथी ततकालीके त्रीजी टम माटे रहिशा के नहीं एमडे जो फरी वार चूटणावू होई तो त्रोन वर्ष नो रेस्ट लाइने छो वर्ष बाद छो वर्ष ना continuous कार्यकार बाद त्रोन वर्ष नो रेस्ट लाइनेज कोई देश फरी पाचू UNHRC नी सभ्य बदे आवी शाक्या चे जो 47 आपड़े गनियादे 13 बेठगो आफरिगन स्टेट्स इट्स मा थी, 13 बेठंगो एस्या पैसिम्ग स्टेट्स मा थी 8 बेठंगो लेटीन अमेरिकां मा थी एने 7 बेठगो पस्चिम युरोपिया नन्याराज्यों मा थी 16 बेठगो पूरवी युरोपियान्या Rapid अत्यारे भारत आनु सभ्या चा सूर्ताडी सभ्यों मा थी अत्यारे भारत एक छे बराबर एनी प्रक्रियाओने पद्य दियो शूँचे तो सार्वत्रिक सामाईक समिक्षानी करवा मा हुशे UPR संयुक्त रास्ट्राना तमाम सभ्य देशों मा मानवादी कार नी परिस्थितियों मुल्यांकन करे छे जे यरली रिव्यू होई बराबर तो एने UNJS द्वराशू ना मंपफ़ा मा व्यू छे, UPR ना मंपफ़ा मा व्यू छे सलहकार समीती तरीके बण ते कारिया करे छे टले के ते UNHRC नी थिंक टेंक तरीके काम करे छे जे तेने विशय वस्तुना मानवाधी करना मुद्दाओ पर कुशरता आने सलहा प्रदान करवा मा मदद करे छे ते व्यक्तियोंने संस्थाओने काउंसिल ना ध्यान पर मानवाधी कर उलंगन लावा माटे परवान गया पे छे तो जो कोई देश, कोई अन्य देश विशे, कोई अन्य देश माँ कोई परिस्तिती चलती होई, एन्य विशे जो फरियाद करवा मांगतो होई, तो ए माटे नी पनेक सेट प्रक्रिया UN चर्सी माँ फॉलो करवा मावे चे, UN नी विशेष कार्य वाही बन करवा मावे चे, तो आ खास देशों मा विशेयोना मुद्दाओ अत्वा मानवादी कार्नी परिस्तितियो पर देखरेक राखे चे, तपास करे चे, सलह आपे चे अने जाहर मा अहेवाल आपे चे, ते विशेष अधिकारियों, विशेष प्रति स्वतंत्र निश्णांतो अने कारियकारी जुत्वनी बनेली एक समीती होई छे जे आ विशेश प्रकारनी कारियवाहियो करे छे सब्यपद साथे सब्बंदित केटलीक चिंता हो छे तो केटलाक विवेचको माटे मुख्य चिंता एक काउंसील ना सब्यपद नी रचना छे बराबर जे प्रमाणी नी वोटिंग नी प्रक्रिया थाई छे जे रिते देशों पोदानी उमेदवारी नोंदावी शके छे एवी यू ने चार्सी नी चूटनी प्रक्रिया छे बराबर तो केटलाक विवेचको माटे मुख्य चिंता एक काउंसील ना सब्यपद नी रचना छे जे मां केटलीक वार मानवाधी कार ना दुरुप्योग करना रा तरीके व्यापक पड़े मानवा मा ओता देशों नों पन समावेश्टाई जे अवे तमेज 2 सेकेंड पॉज लेने विचारो के कया देशों एवाचे के जे मानवाधी कार नों हननन साउथी वधारे थतु होशे बराबर एदेशों हवे तमने विजी लाइन मा जुबा मढशे चाइना, क्यूबा, एरिट्रिया, रश्या ने वेनेजुएला आ बधा पर मानवाधी कार ना भंग नों आरोप छे ना दरेक क्यारेक ने क्यारेक UNHRC ना सभ्य पद तरीके रही चुक्या छे त्रोण वरश नी टाम माड़े हवे ज्यारे कोई कंट्री पोताना ज देश मा मानवाधी कारों नों उलंगन करतो होई तो एक कई रीते UNHRC ना सभ्य पदे बैस्वा माटे जस्टीफाई करी शाके पोतानी जातने कई रीते युग्य बनावी शाके पोतानी जातने ए जोवा नुछे ने आ एक फ्लॉ छे जे UNHRC नी चुटनी प्रक्रियामा अपण ने जोवा माड़े छे आ प्रमाणसर ध्यान बराबर बो एनुजे फोकस छे दे अलाग अलाग जग्याए भटके लूँछे तो ताजे तरमा United Nations ना विशेश रिपोर्टर्स ना जूथे भारत सरकार ने पत्र लखी ने परियावरणी या असर आकारणी सुचना 2020 आपनों एक एन्वार्मेंट ने लगतो मुद्धो छे आपने फरी क्यारेक कोई लेक्चर मा जोईशों तो ए सुचना अंगे मुसद्दा पर चिंता व्यक्त करी छे 2020 मा भारतना रास्ट्रिय मानवादी कार आयोगे बराबर जेने आपड़े National Human Rights Commission का ये NHRC तरीके उडखवा मा जे एक वाईधानिक संस्ता चे जेनी स्थाबना उगणिस्वने त्राणू मा था येली तो एवा भारतना रास्ट्रिय मानवादी कार आयोगे युनिवर्सल पिरियोडिक रीव्यू जे आपड़े आगली स्लाइड मा जो यू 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 पी आर बराबर जे सार्वत्रिक सामाईक परिक्षा जने गुजराती मा एवाई तो एवा यू पी आर प्रक्रियाना 3000 राउंड ना भाग रुपे पोतानो जे वचगाडानो रिपोर्ट हतो जे इंटरिम रिपोर्ट हतो इंटरिम समर यती ते अहे वालने सुपरत करी छे एक जन्युआरी बहाजार ओग्णिस्ती भारत त्रोण वर्ष माटे कांसिल मा चुटायू छे बराबर एट 31 डिसेंबर बहाजार 22 सुधी आपने आ यू एन एचारसी ना सब्या छे परन्तु छेल्ला गणा वर्षो मा आपने एवू जोयू छे कि भारत मा आरोप लगावा मा आवेचे मानवादी कारना हनननों बराबर आपने त्या जम्मु कश्मीर मा साउथी वदू मानवादी कारनों हननन थाई चे आरोप इंटरनेशनल मीडिया द्वारा अन्य अन्य घणा बदा देशो द्वारा लगावा मा आवेचे आउपरांद ज्यारती आपने त्या सिटिजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट लावा मा आवेचे बराबर नागरिक्ता सुधारा अधिनियम बेहजार ने ओगनिस इत्यारे भारत पण अंडर अब्जर्वेशनचे गणाबधा देशुना रडार माँचे कि अपने द्या मानवादिकार नू उलंगन ठै रह जोँ बरबर दाटलो आपने दियान राखवनुले आपने दिया तिया मानवाधीकार नुब। मुल्यंकन करवा माटेयों यहनु। मोनीटरिंग करवा माटेखु वच्डख़ोक्स अनसथाँ चे तेके। Human Rights Commission रास्ट्रिय मानवाधिकार आयोगजनी स्थापना उगणिस्वने त्राणुमा करवा मावी हती चालो आंतर्रास्ट्रिय संगठननों आपने जे मुद्धो जोएना पचिनों आवे जे मुद्धो छे ते छे भारत चाईना होटलाइन नी स्थापना बराबर आने आपन आंतर्रास्ट्रिय सबंध साथे जोड़ायलो मुद्धो छे अवे शूँ चे आपने भारत चाईना होटलाइन आपने शूँ समझवानू छे तो तमें कोई वार अगर भारतिया बॉर्डर ना विस्तारों मा जो फरवा गया होई अत्वा जो दमे मुलाकात लीदी होई तो दमने मुबाइल नेटवर्क नो इश्यू आवे जे बाराबर तिया सरण दाथी मुबाइल नेटवर्क मढता न थी शू कारण होई शागे ग्याबणने बॉर्डर विस्तारों पर सरहदी विस्तारों पर सरण दाथी मुबाइल नेटवर्क न थी मढता तो एनू मुख्य कारण ए छे कि कम्यूनिकेशन ने अटका हुआ माटे बारा बर क्रोस बॉर्डर कम्यूनिकेशन जे थतु होई तो ए देशनी सुरक्षा माटे एकरिते खत्रों चे यहने अटका हुआ माटे जैमर लगावेला होई अथवा दो मुबाइल नेटवर्क नी एपसंस तमने जुवा मडे बराबर क्ये जेथी गरिने कोई गुस पेटियों गुसी आवे इल्लीगलरी ते अथवा तो आठंकवादी जेरे गुसी आवे त्यारे सरड ता थी आपना देशनी माही तिये पोताना देश माँ पहुचाड़ी शके नही बराबर तो अना थी शुवा थशे के आर्मी ना जे जवानों चे क्रोस बॉर्डर आर्मी ना एडलेगे आपना देशना अने पाडोसी देशना आर्मी ना जे जवानों चे आर्मी ना जे अधिकारियों चे तेलो कोने पन आने लिदे वातचीत करवा मा तकलीफ पड़ती होई अने भारत अने चाइना वच्चे नी छेली बैत्रोण वरश नी घटनाओं ने ध्यानमा लईने बनने देशों ना विदेश मंत्री यह नक्की करियों चे के अधिकारियों सरड ताथी एक बीजा साथे वात करी शगे बॉडर पर कोई जो नाना मोटा इश्यू होई तो एक बीजा साथे टेबल पर बैसी ने वातचीत करीने शुल्जा विशगे ए माटे एलोको वच्चे लेंड लाइन फोन जेवी एक कम्यूनिकेशन चैनल नी व्यवस्ता हो भी जो यह अने एना माटे बनने देशों मंजूरिया पी छे बराबर तो इटलाज माटे आ समाचार मा चे ताजे तरमाज भारत औने चीने जायरात करीहती के बन्ने होट्लाइन नी स्थापना माटे सम्मती आपी दिदेशा आऊपनारा थोडाज महीन वहमा हो आ आ होट्लाइने स्थापना करवा आमा आओ शे शूँ छे होटलाइन तो भारत ना विदेश प्रदान अने चीन ना विदेशी बाबतों ना ब्रदान एडले के चीन ना फॉरेंड मिनिस्टर है टेलिफोनिक मीटिंग में यू नक्की थयू छे के बन्ने देशो वच्चे होटलाइन स्थापित करवा मा आउशे होटलाइन ए सतत ओप्रेशनल राथ होई दिवस होई कोईपण वेदर होई सतत ओप्रेशनल एवी सीधी टेलिफोन लाइन छे जेती तातकालिक संदेशा व्यावार नी सुविधा आर्मीना जवानोंने मली रहे होटलाइन बनने देशो वच्चे समय सर संदेशा व्यावार अने अभी प्रायो नी आपलेमा मदद रूप थशे यानो एनालिसिस पन आपड़े जोईशो के केम अचानक भारत ने चाईना वच्चे आ प्रकार नी होटलाइन नी स्थापना करवा मावी तो जू बौडर इश्यू ने लेने भारत नू स्टैंड बहु सपस्ट छे कि तमें अमारी मदद करो अमें तमारी मदद करी अमारे कोई प्रकार नो जगड़ो जोईतो नथ याना भारत नी एक नीती चे के भारत क्या रही पन कोई पन देश सामेती हुमलो करशे नहीं तो भारत मुख्यत वे त्रोण म्यूच्वल ना जे आईडिया चे जे कॉंसेप्ट चे देना पर आगड़ वद शे बराबर तो आपना जे बाइलेटरल रिलेशन जे देने कई रितना भारत आगड़ देजवा मांगे छे क्या आपनी वच्चे परस पर आदर होवो जोईए परस पर समवेदन शिल्ता होवी जोईए औने परस पर आपने एक बीजा नहीतों नू रक्षन करवा जोईए डिस एंगेजमेंट, डिएसकेलेशन पची वास्तविक नियंत्रन लाइन नी साथे शान्ती दरफ दोरी जशे औने छेवटे संबंधों ने सामान्या बनाऊशे तो भारत नू यह मानवू छे के आ होटलाइन नी आ प्रकार नी जे वातचीत ची जे प्रोब्लेम सुल्जाववा मा आऊशे तेना ती आपना राजद्वारी सबंधों अपना जे डिप्लोमेटिक रिलेशन छे तेना पर असर बढ़ छे नहीं चाइना नू शू स्टेंड छे तो सीमा नी परिस्थि दी आपना जे बाइलेटरल रिलेशन छे तेना तौप मा अने केंद्रमा नो होवी जोई है हवे चाइना ने अत्यारे खबर बड़े छे केम करण के आपने आत्मनिर्बर भारत अंतर्गत चाइना साथे नू जे व्य करवा मांगतू न थी तेना बदले एकंदर सबंदों मा योग्या स्थान पर होई जोई है भले बॉडर पर गमेते थाई राजद्वारी सबंदों पर अन्नो असर थावी जोई है नहीं आ मुद्धे कारियवा ही करवा मा आवे त्यारे बन्ने फक्षोय हम्मेशनी जेम व् चन चेटले जोवानुचे के आवनारा समय मा आपणा सबंदों केवा रहे छे ताजे दर्मा सू विकास थाएलो तो जो में है बेहजार वीस बराबर एम थो बेहजार अडर डोकलाम थी जापनी वच्चे डोकलाम जे टाई जंक्षन पॉइंट्चे भूटान इंडियाने चाइना वच्चे नो तिहां थी आपना वच्चे लडाईनी शरुवात थाएल परन्तु में 2020 मां सिक्कीम नाथूला खाते भारत अने चीनी सैन्य वच्चे टकराव थाएलो शिक्कीम जपाजपी बची लडाख मां बनने देशों वच्चे तणाव वध्यो जमा अनेक स्थड़ो एक सैनी गो एक बिजानी सामसा में आवी गयेला जून 2020 मां पुर्वी वड़तो जवाव अपयो रिटेलियेट करियो अने लगबग 59 चाइनीज अप्लिकेशन जे मने टिक टोक पनी काती तेने सू करी देवा मावी बैन करी देवा मावी नवेंबर 2020 मां इन्फर्मेशन टेक्नोलोजी एक्ट 2000 नी कलम 69 हेठ़ड अन्य तेत्ताडिस नवी अप्ल अप्लिकेशन ने प्रतिबंधित करवा मावी जे मुट्टे बागे चाइनीज ओरिजीन अथवा तो चाइनीज कंपनी नू जे माई इन्वेस्टमेंट होई देवी अप्लिकेशन हाती फेबरु आरी 2021 मां बारत अने चीन आकरे पेंगोंग तड़ाओ पर विस्थापन अं परिस्थितिने वदू सरण बना हुआ अने सरहद भी अवस्था पन अने नियंत्रन पद्धियो सुधारवा माटे बनने देशोंनू साथे काम करवू आवश्यक छे बेह मोटी उबरती अर्थवी अवस्था धरी के चीन आने बारत एक बीजानी साथे विकास करवानी अने बारत ने चीने पन परस पर विश्वार श्वधारवा अने सरहदी विस्थारों मा शान्ती अने सुले स्थापित करवा माटे बाउंडरी नी जे वाटा गाटो छे त्याने आगडवधारवा नी जरूर छे नेक्स्ट जापनों टॉपिक छे ते पन तम्या अंतररास्ट्रीया सबंधोनी केटेकरी मा मुखीशा को साथे साथे अंतररास्ट्रीया संगठन विशेभण आपने थोड़ी माहीती मेडववानी चाने अंतररास्ट्रीया संगठन छे FATF तो FATF न अत्यारे फेबरुआरी ना लास्ट वीक मा एक मीटिंग थाईली FATF नी प्लैनरी कमीटी नी बराबर प्लैनरी कमीटेट ले जहनी एक्जीक्यूटिव कमीटी होई ते लोखो नी अने एलोको ये पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट मा यथावत राक्यू छे यथावत अई या शब्द हुँ एटले बारती बोलू छो के यथावत राक्यू छेटले अहाँ पेहला पन फेबरुआरी 2021 पड़ापन पाकिस्तान FATF ना ग्रे लिस्ट मा हतू बराबर चालो पहला FAT FATF विशे थोड़ी महीती मेडवी लेए साथे साथे लगता जो बराबर FATF नु फुल फॉर्म छे Financial Action Task Force बराबर इनी स्थापना करवा मावेली ओगनिसोने निविया सीमा G7 देशो द्वारा G7 जे आपनू संगटन चे देना द्वारा एमा कया गाया देशो चे G7 मा USA UK Canada Japan Germany Italy France तो आ साथ देशो है मड़ी ने G7 देशो है मड़ी ने ओगनिसोने निविया सीमा Paris summit मा FATF नी रचना करेली FATF नी स्थापना करेली एडले अनू वडू मत्थक क्या छे FATF नू वडू मत्थक चे पेरिस मा, बराबर आटली वस्तु दमारे याद राखवानी, हवे हेतू सुचे FATF बनावा नो, केम FATF बनावा मावेली, तो FATF ने एक watch dog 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 टेरर फंडिंग सथे संकड़ायला होई बराबर जया रहानी स्थापना थायली त्या रहे मात्राने मात्राय मनी लॉंडरिंग पर ध्यान आपती है मनी लॉंडरिंग एडले इल्लीगल रिते एक करंसी ने बिजा देश मा लई जवो पईसानी जे क्रोस बॉर्डर हेर फिर करवा मावे इल्लीगल मध्यम थी बराबर तो इल्लीगल मध्यम थी हवालानों पईसों आपड़े गुजरादी मा कहिए तो एवा लोकों पर नजर राखवा माटे एवा देशों पर नजर राखवा माटे जे करंसी ने मैनिपिलेट करता होई तेवा देशों पर नजर राखवा माटे FATF नी स्थापना करवा मावेली पाचर थी एनी साथे टेरर फंडिंग ने पण जुडी देवा माविए जे देशों बोताने मडती लोन नो प्योग, दान नो प्योग, ग्रांट नो प्योग टेरर रिजम ना काम माटे करे छे तेवा देशों पर पर नजर राखवा मावी बराबर हाल मा FATF मा टोटल 49 देशों चे 39 सब्भयों चे ए 39 सब्भयों माथी 37 देशों चे औने 2 आंतरराष्ट्रिय संगठ हनों चे बराबर 37 देशों मा एक सब्भय दरीके इंडिया नुपन स्थान चे अने बे जे अंतररास्ट्रिय संगठ अनों चे ते चे यूरोपियन कमिशन अने गल्फ कोपरेशन काउंसिल जे GCC तरीके जने उडखवामा आवे चे बराबर तो आटली वस्तुदमरे याद राखवानी FATF अंतर्गत बे सुची बनावामा आवे चे बे लिस्ट तैयार करवामा आवे चे अने एक लिस्ट छे ते चे ग्रे लिस्ट बिजू लिस्ट छे ते चे ब्लेक लिस्ट ग्रे लिस्ट नो मतलब ए छे कि ज्यारे कोई देश ने ग्रे लिस्ट नी सुचीमा मुखवामा आवे छे तो एने ए देशे वार्निंग समझवी बराबर आपड़े तम्हें जोई होई तो फुटबॉल नी रमत होई तो ब्यावार तमने रेफरी यलो काड बता आउशे तमने रेड काड आपी देवामा आउशे रेड काड बतावी देवामा आउशे तमने गेम माती बार्थाई जेशो तो कहिंक आज प्रकार नी बद्धादी FATF मा अपनावामा आवे छे जे देशो पर FATF ने शक होई अत्वा तो यहनी पासे पुरावाओ होई क्या देशो इल्लीगल मीन्स थी बनी लॉंडरिंग अने टेरर फंडिंग नी प्रवरुत्ती साथे जुडाईला छे तो यह देशो ने वार्निंग स्वरूपे ग्रे अने एलोकों ने कारिया सुची अपफ़ा मा आउशे एक एक एक्शन प्लान आपफ़ा मा आउशे के आतलू आतलू जो दमे सुधार शो तो तमने ग्रे लिस्ट मादी फरी बाचु बाहर करवा मा आउशे वार्निंग कंutु रेक्ड बाहर कोई देश नोन कोपरेटिव कंट्री अथवा तो टेरिटरीज नी केटेगर Τनी केटेगरी मा आउशे अच्छाराल्द पोतानि जे वार चालत होई त्य स्वारनि बाहलें एशे घक देश नी ब्लक लिस्ट्मा मुखवास, म्यन में तरफ थी के वर्ल्ड बेंक तरफ थी के अन्या कोई देश तरफ थी एना देश मा मड़तू जे पन फंड होई, लोन होई अथवा तो ग्रांट होई तेने शू करीदेवा मावे, रुकीदेवा मावे अने जारे अवू करवा मावे, जारे अवा प्रतिबंदो लगावा मावे, त्यारे ए देशनी एकनोमी समपूर्ण पड़ी भांगे, अने एज FATF नो हेतू जेगे, जारे कोई देशनी एकनोमी समपूर्ण पड़ी भांगे, त्यारे ए देश टेरर फंडिंग के money laundering करी शक के नहीं, हाल मा, as of March 2021, ब्लेक लिस्ट नी सूची मा, FATF नी ब्लेक लिस्ट मा, मातर बै देशों छे, एक छे, इरान, अने बीजू छे, नौर्थ खोरिया, उत्तर कोरिया, बराबर ना बै देशों नी एकनोमी केवी छे, आपणने बद्धाने खबर छे, बराबर, चालहो पाकिस्तान केम ग्रे लिस्ट मा, हात्तु थे, आपने जोवानू छे, ए पेलला बीजी एक ना नकडी वाद, के FATF नी जे, प्लेनरी सेशन जे, कमिटी नी मीटिंग छे, दर वर्षे, त्रोण वार मढशे, फेबरुआरी महिनामा, जून महिनामा, अने ओक्टोबर महिना सुधी, पाकिस्तानने ग्रे लिस्ट पर जाडवी राखवानों निर्णाई लिदो, छे, एटले जून सुधी हजू पाकिस्तानने समय अपफमाव्यों छे, के बाई, अमुक कारियो, जे, एक्शन प्लान छे, माथी, अमुक कारियो हजू सुधी थया, नथी, एटले पाक एक लिस्ट मा खसेडवा, ग्रे लिस्ट मा जडाखवा के ग्रे लिस्ट मा थी बहार करवा बराबर सूचानी प्रूस्ट भूमी तो अक्टोबर बेहजार वीस नी पूर्ण योजना दर्म्यान कोवीड नाइंटीन रोग चाड़ाने लिदे पाकिस्तान ने सत्याविस मुद्धा ना एक्षन प्लाननों संपूर्ण पालन करवा माटे विस्तरन अप्फाम आवियो दू बराबर जारे ओक्टोबर मैनी मीटिंग मडेली त्यारे कारण के कोवीड नाइंटीन नी सिचुएशन हाती अने पाकिस्तान कोवीड नाइंटीन पर फोकस कर दो तो एटले आ मुद्धा पर फोकस न तो करी शक्यों एटले एने फेबुरुरी 2021 सुधी नों एक्स्टेंशन अप्फाम आवियो गया तो सत्याविस मुद्धा ना प्लान पर पाकिस्ताने अमल करवानों चे एस सत्याविस मुद्धा माथी चो एवा मुद्धा हो अधा अगत्याना जेना पर पाकिस्ताने हजू सुधी पन कोई पगला लिदा ना थी एटले चो मुद्धा होने पूरा करवा माटे फरी वारेने जून सुधी नों समय अप्फामा आवियो छे त्यार बाद थे सत्याविस माथी चो निर्देशोंनों सम्पूर्ण पालन करतूना हदू FATFA जून बहजार अड़ार मा पाकिस्तानने ग्रे लिस्ट पर मुख्या पची सत्याविस पॉइंट नेक एक्षन प्लान आपयो हदो एक्षन प्लान शून चून चे एदो एक्षन प्लान एमनी लॉंडरिंग अने आतंकी दीर अने टेरर फंडिंग ने रोकवा साथे संबंधित चे FATFA आतंकवाद सामय लडवामा पाकिस्ताननी नोंधपात्र प्रगतिने स्विकारियो छे तेम चदा ते 27 मुद्दा माथी त्रोन एवा एक्षन प्लान चे त्रोन एवा कारिया छे जेना थी पाकिस्ताने जराकपणे ना पर अमल करयो नथी आतंकवादी बंडोड ना माणखा किया सुविदाओ अने तेमा शामेल कम्पनियों सामय नाणा किया प्रति बंदो अने दंड नी बाबत मा असरकारक पगलाने लगता छे जून 2021 न अधिवेशन दर्मियान लेवा मा आवेला पगलाओ नू मुल्यांकान करिया पची अने त्यार बाद ग्रे लिस्ट माथ एने राखवू के ग्रे लिस्ट माथी ब्लेक लिस्ट माँ खसेडवू के ग्रे लिस्ट माथी एने बाकात करवू तेनो निर्णाई जून ना सेशन मा लेवा मा आवेलाओ अने त्यार बाद ग्रे लिस्ट माथी बंडोड उभू जेवा के जैशे मोहमद अने नावडा मसूद अजर लश्करे ताइबा अने नावडा हाफीज साइद अने तेना ओपरेशनल चीफ जाकीरूर रह्मान लखवी जेवा वैश्विक आतंकवादियों साथे संकडायला लोकोसा में निश्क्रिय दानी नोंद लेवा मावी जे अ आतंकवादी तरीके जाहर करवामा आव्याचाने बारत ना प्रायतनोतिय शक्य बनियू छे बेहजार ने उगणिसमा घणा प्रसंगोए भारते पाकिस्तान नी अंदर 26 अग्यार ना मुंबई अने पुल्वामा हुमला सहितना अनेक आतंकवादेना केसमा त्याना तत्वोनी संडोवणी ने पन वदारिक दिदिय जे आपने प्रूफ साधे साबित करियू छे पकिस्तान द्वारा कराववां अवेशे फे टी एसनी ग्रेस उचीमा पाकिस्ताननू नियमित नियनत प्र्ण पाकिस्तान पर ए दबान दाउशे के ते तेनी धर्ती थी भारत परावा अतंकवादी हुमलाओ ने रोकवा माटे पूर्ता पअगला ले ness तो अवे आपणे जुवानु छे कि जून मा आवी शे शून दिर्णवामा आवे छे नेक्स्ट जा अपणों topic छे तेमारो संवीधान साथे रिलेटेड टोपिक छे पॉलीटी साथे रिलेटेड टोपिक छे बराबर शुँ छे टोपिक तो एछे पॉंडी चेरी मा अथ्वा तो पुड्डु चेरी मा रास्टरपदी शाषन लगावी देवा मावियो छे त्याना जे लेफटेनेंट गवर्नर हता कीरण बेदी एक कीरण बेदी ने रास्टरपदी ये भाचा बोलावी लिदा छे अने तमिली साई सुंदर राजन जे तेलंगणाना गवर्नर हता तेलंगणाना राज्येपाल हता तेमने पुड्डु चेरी नो वधारानो प्रभार सोंपवा मा आवियो छे अवे शुँ कारण पड़ी के वै आटला वदा गवर्नर ने बोलावा मा आविया कोई अन्य स्टेट ना गवर्नर ने त्या मुखवा मा आविया शुँ कारण छे बराबर तो ये जोई है केम समाचार मा छे तो राज्ये सरकार ना विश्वासना मत दर्म्यान स्थापित सत्ता गुमाविया बाद लेफ्टेनेंट गवर्नर नी भला मण पर हाउस पर जता पहला राजी ना मुँ आपे दिदू छे रास्ट्रापती ने बापत नो संतोष छे के आवी परिस्थित यूभी थाई छे के जेमा केंद्रशासित प्रदेश पुड्डुचेरी नो वहीवट सरकार ना केंद्रशासित प्रदेश अधी नियम एटले के गवर्मेंट यूनियन टेरिटरीज रूल्स 1963 नी जोगवायो अनुसार चालता नथी पुड्डुचेरी मा पुड्डुचेरी मा जे रिते सरकार चालवी जोईए 1963 ना नियमों हेटल ते रिते सरकार चालती नथी आओ रिपोर्ट यामने कोणे आपे हो त्याना राज्य पाले एटले सरकार राज्य पालना रिपोर्ट पर थी रास्ट्रबधी ये त्या रास्ट्रबधी साशन लगावानु अनुकुल मानियो सरकार ना किंद्रशासित प्रदेश अधिनियम 1963 एटले कि गवर्मेंट ओफ यूनियन टेरिटरीज एक्ट 1963 नी कलम 239A बस सो ओगण चाड़ीस ए नी जोगवा यो अनुसार संसद द्वाराय घडवा मा आवेलो हतो बराबर शूच आना मुख्या जे मुद्धा हो छे दे तो केंद्रशासित प्रदेशों नो वहीवट आपने समझवानों चे बराबर आपने इटलू ख्याल होवो जोईए के केंद्रशासित प्रदेशों नो वहीवट पूर्ण राज्यय करता जुदी रिदे थाईचे पूर्ण राज्यैनी पोता नी चूंटाईली सरकार है, त्यां वधुः हक धरा होता, वधुः अथोरिटी धरा होता, वधुः सत्ता धरा होता राज्ययपाल है, जैरे केंध्र शासित प्रदेश, Man अ प्रकार नी परिस्तिदी राफ होती नथी। केंद्र शासित प्रदेश मा अमुक केंद्र शासित प्रदेशों मा संपूर्ण साशन केंद्र सरकार नुँ होशे ज्यारे पुड्डु चेरी दिल्ली औने जम्मोने कश्मिरा त्रोणे वा केंद्र शासित प्रदेश होचे ज्या आंशी कृते केंद्र सरकार औने आंशी कृ ते राज्य सरकार भोतानों साशन चलाऊशे बराबर तो भारतिय बंदरन ना भाग आठ अंतरगत कलम बस्सो ओगण चाड़ीस थी बस्सो बेटाड़ीस एक केंद्रशासित प्रदेशों ना वहीवट साथे संकड़ा आयला अनुचेदो छे दरेक केंद्रशासित प्रदेशों नो संचालन रास्ट्रपती द्वारा नियुक्त एड्मिनिस्ट्रेटर द्वारा करवा मा आवेचे कोई जग्याए एड्मिनिस्ट्रेटर हशे, कोई जग्याए उपराज्यबाल हशे, लेफ्टेनेंट गवर्नर हशे और ने कोई जग्या ए रास्टरपती नाजेंट है 10 वीट कही आपक्वी ए रास्टरपती नंकी कर शे केंदरशासित फ्रदेश नो संछालग ए रास्टरपती नो एजन्ट होई छे इस यू लेकं रास्टरपती नो मानास हो हिशे अने राज्य पालनी जेम राज्य नो वड़ो होतो नथी बराबर राज्य नो वड़ा कोण गणाई राज्य नो वड़ो होतो नथी राश्ट्रपधी एड्मिनिस्ट्रेटर नो होद्दो स्पस्ट करी शके छे ते Lieutenant Governor अथे जम्मु कश्मिरमां जोशो तो Left usa जि लेफटेनेंट गुवरनर अथव तो Chief Commissioner अथवा गुज्टेनेंट अथे आड्मिनीस्ट्रेटर होय शके चे बर्वे तो भराबर जम्मु कश्मिरमा जोशो में bleeding पुद्डुचेरी ना केंद्रशासित प्रदेश ओग्णिस्तों दिल्ली ओग्णिसों बानुमा अने जम्मु कश्मीर बहजार ओग्णिसमा तेयोंने विदानसभा अने मुख्य प्रदान नी अध्यक्षता वाड़ी लेजिस्लेटिव असेंबली आपफानु नक्की गर्वमा अविचे मैं तमने अल्रेडी कीदू क्या त्रोन केंद्रशासित प्रदेश ओएवा चे के जिया एमनी पोतानी चुटाईली सरकार हशे एमना पोताना मुख्य मंत्री होशे अने साथे साथे को एक्जिस्टेंटली कोनु राज चालतु होशे केंद्र सरकारनु राज्य चालतु होशे परन्तु केंद्रशासित प्रदेशमा आवी संस्थाओनी स्थापना तेमना पर रास्ट्रपती अने संसदनु सर्वोच नियंत्रण ओछू करती नथी एडले के संसद कोईपण नियं इच्छे दिल्ली पुड्डु चेरी अने जम्मु कश्मिर ने लईने तो ये बनावी सगे बराबर एणनु नियंत्रण कोई रिदे ओछू थादू नती मुख्यमंत्री अने विदान सबाना आववा थी संसद शासित प्रदेशों माटे त्रोण यादी राज्य सुची सहीत ना कोईपण विशाई पर काईदा बनावी शके छे बराबर एटले आ क्षेत्रों माटे बराबर काया काया दिल्ली पुड्डु चेरी अने जम्मु कश्मिर माटे केंद्र सुची राज्य सुची अने संयुक्त सुची त्रोणे त्रोणे लेने संसद काईदा बनावी शके बराबर बंदारणिया मशिनरी निश्वर्दाना किस्सा माशू जोगवाई छे 1163ना काईदा मुझब अमना आपड़े जोन आगड 1163ना काईदा मुझब तो यूनियन टेरिटरीज मा जो रास्टरप माटे सक्षम न थी तो रास्टरपती ये सरकार ने बर्खास्त करी शके जो रास्टरपती ना संचालक अत्वा अन्यजेना अडिमिनिस्ट्रेटर चे अत्वा एजंट छे एमना अहेवाल प्राप्त थता मुझब जो रास्टरपती संतूस्ट होई के एवी परिस्थिती उ वहिवट ने उग्णिस्ट्रेसट्ना काईदानी जोगवायो अनुसार चलावी शकाई नहीं अत्वा केंद्रशासित प्रदेश ना योग्य वहिवट माटे थे करवू जरूरी छे अत्वा रास्टरपती आदेश द्वारा आ काईदानी तमाम अत्वा कोईपन जोगवाय नी कामगीरीने ते प्रशासन ना योग्य समयगाडा माटे स्थगित करीशके छे अने कलंबस सोगंचडिस्ट्नी जोगवायो अनुसार चेंद्रशासित प्रदाशन प्रशासनना संचालन माटे तेन आवश्यक अथवा सुखद लागे तेरी ते आकस्मिक अने परिणाम लक्षी जोगवाईयों करी शके छे एकले बेसिकल जो आ बंधरनिय भाषा चे एकले थोड़ी अटपटी छे बेसिकली जो रास्टरपती ने हम लागे के भया सरकार केंद्रशासित प्रदेश नी सरकार चला हुआ माटे सक्षम न थी तो एने बर खास्त करी शके अने 241 अनुचेद अनुचेद नंबर 239 अनुचेद नंबर 239 अनुचार पोता ने जे जोगवाईयों ठीक लागे ते जोगवाईयों ते केंद्रशासित प्रदेश मा लागू करी शके छे अवे कोई राज्य मा रास्ट्रपती साशन लागेनो शूं अर्थ छे बंधारण मा शूं जोगवाई छे तो एनो अर्थ ए छे कि रास्ट्रपती ना साशन थी राज्य सरकारनों सस्पेंशन अने केंद्र ना सीधा साशन ना अमल थाई छे केंदर सरकार सीधीरीद राज्या कर शे तैने राज्या कटो कटी, अत्वा बंधारणी ये कटो कटी तरीके पन ओडखवामा आवे छे बंधारणी सुन जोगवाई छे तो रास्टरपती साशन बंधारणी कलम 356 नी माल्ग साथे रास्टरपती द्वारा केंद्रिय प्रदानों नी मंत्री मंदर नी सला थी लाधवाम आवे छे 356, कलम नंबर 356 अध्वाद अनुच्छे 356 अंतर्गद रास्टरपती साशन केबिनेट नी सला अनुसार लाधवाम आवे छे कलम 356 एटर राष्ट्रपती नो साशन लागू करवा मा आवे छे, जो राष्ट्रपती राज्य ना राज्य भाल पासे थी रिपोर्ट मेडवे, अथो अन्या कोई एजेंट पासे थी मेडवेला रिपोर्ट अनुसार ते संतूस्ट होई, कि एवी परिस्ते थी उपी थाई जे मा राज्य सरकार नी जोगवाई अनुसार कारियवाही करी शकाई नहीं, ते संजोगों मा रास्ट्रपती साशन लाध्वामा, आवे दमने ख्यालो इदो त्यारे थोड़ा समय पेल्ला, महारास्ट्रमा पन रास्ट्रपती साशन लाध्वामा, वेलो कारण कि त्या बहुमती नथी कोई पण पक्ष फासेटले सरकार थिया बनी शक्ती हती नहीं संसद ये मंजूरियन अवधी शूँ छे अवध येटले समय गाणों तो रास्ट्रपदी शाषन लादवानी घोषणा ने संसद ना बनने गुरुहो द्वारा तेनी इश्यु जे तारिक्ती रास्ट्रपदी शाषन इश्यु नी तारिक छे ते तारिक्ती बे महिना नी अंदर बनने गुरुहो नी मंजूरी मड़ी जवी जोईए मंजूरी बनने गुरुहों मा सरण बहुमती द्वारा थाई छे एटले के गुरुना बहुमती सब्योहाजर अने होई तेलोगों मतदान करेचे औने साधी बहुमधी त्या प्रस्ताओने पास अथवा तो फेल करवा मावेचे शरू आतेना चो महीना माटे मान्य रास्टरपती साशन संसदनी मंजूरी साथे दर चो महीने महत्तम त्रोन वर्ष माटे लंबाविशक आईचे बराबर त्रोन वर्ष्थी वदू तमे रास्टरपती साशनने लंबाविशको नई रास्टरपती साशनना परिणामों सुह है शके चे तो राज्येना राज्यय पाल रास्टरपती वती राज्येना मुख्य सचिव अथ्वा राश्ट्रपथी द्वारा नियुक्त सलाकारों नी सहाई थी राज्यनों वहीवट चलावे छे राश्ट्रपथी गोषणा करी शके छे के राज्यनी विधान सबानी सत्ता संसद द्वारा वप्रावानी छे राश्ट्रपती कांतो राज्य विदान सबाने स्थगित करे छे अत्वा तो एनू विसर्जन करे छे अन्या दरेक जोगवाई बंदारणी या जोगवाई छे बंदारणना नियम प्रमाणे राश्ट्रपती अने राज्य पाले चालवू पड़े छे रद क्यारे थाशे तो रास्ट्रपती ना नियमनी घोषणा ने रास्ट्रपती द्वारा अनुगामी घोषणा द्वारा कोईपण समय रद करवा मा आवी घोषणा माटे संसदिय मंजूरी नी जरूर होती न थी बराब रास्ट्रपती चालू करवा में रास्ट्रपती पोता ना एक एक एक्जिक्यूटिव ओडर थी एने रद करी शके छे जो कोई पक्ष्णों ने था एसेमली ना बहुमती सब्यों ना टेका ना लेटर उत्पन करे छे राज्येपाल सामे तो ए सरकार बनावानो दावो त्यार बाद शिवसे रास्ट्रपती साशन लागियू और जेवा शिवसे ना एनसीप और कॉंग्रेस नू गठबंधन थाईगयू एलोको पासे मेजोरिटी आवी गई और एलोको ए सरकार बनावनों दावो पेश खरियो राज्येपालेने मंजूरी आपी और आपनों टोपिक छे ते छे जार्खंड मां प्राचीन बाउद मठ मढ़या छे बराबर कई जग्या है अने केम समाचार मां चे आपने जोईशू तो ताजे तर मां भारतिया पुरा तत्विया सर्वेक्षन एटले कि आर्केयोलोजीकल सर्वे ओफ इंडिया जैने एसाई एसाई ने जार्खंड ना सीतामडी हील्स ना जुलजुल पहार नजिक न विस्तार मादी आस्थड नू ना तमार याद राखवानू जुलजुल पहार सीतागडी हील्स नी नजिक ना एक गाम मा एक टेकरानी नीचे दफनाववा मां आवेलू लगबग 900 वर्ष जुनू होई तेवू बहुद मठ मढ़ियू छे जने बुदिस्ट मोनेस्टरी केवाई अगाव आस्थड नी नजिक समान टेकरा हेटर दफनाववा मा वेलू एक प्राचिन बहुद मंदीर पन मढ़ी आविवातू बराबर कई रितना पणने खबर पड़ी के बहुद दर्मना फॉर्मर स्वरूप छे बराबर तो ये नागरी लिपी मा लखायेलू एक लेख मढ़्या चे तारादेवी नी मुर्तियों पर आने आ शब्दों बहुद धार्मिक जोडान सुच्वे चे बहुद धर्म साथे एनू जोडान थायेलू जोवा मढ़े चे भूमी स्पर्ष बुद्ध नी चो मुर्तियों आने भूमी स्पर्ष मुद्रा एडले शूँ कि प्रुत्वी तरफ बुद्ध ने ग्नान प्राप्त करती वखते देमने जे हाथ नी मुद्रा राखेली देने भूमी स्पर्ष मुद्रा केवाई तो ए मुद्रामा बुद्ध नी चो मुर्ति जुनी बुदिस्ट मोनेस्टरी हशे बराबर आ अलगलक टैतनी हातनी मुद्रा हो छे जे तमार एक वार माची जवानू बराबर भूमी स्पर्श मुद्रा वरद मुद्रा, ध्यान मुद्रा, अबय मुद्रा, नमस्कार मुद्रा छे तर्जनी मुद्रा छे, वितर्क मुद्रा छे, धर्म चक्र मुद्रा छे, ग्नान मुद्रा, कर्ण मुद्रा, क्षमापना मुद्रा ने उत्तरबोधी मुद्रा तो बवुध्य दर्म मां बद्धि बुद्द्राओं नुबुव महत्वी चुए तमें ज्यारे ले बद्धिमुद्राओं बुद्धि मुर्ति मां जवय भट मुडै शकर बराबर अतारणों नुमहत्वशूं छे तो तारणों नोंधपात्र छे कारण के आश्रम सारनाथ थी 10 किलोमीटर दूर वारणासी जवाना जुना मार्ग पर छे जियां बुद्ध्य फोतानों प्रथम उपदेशापेलो बराबर इटले सारनाथ सा त्या स्थर्ड ने जुनों सब्बंध हशे ते मानवामा आवे छे तारा देवी नी मूर्तियों नी हजरियाक्षेत्रमा बुद्ध दर्मना वज्जरायन स्वरूपनों शक्य प्रसार दर्शावे छे तो वज्जरायने बुद्ध दर्मने एक आटाओ करता वदू जटिल मानवामा आवे छे तो आपन तमारा आटेन कल्चर न हिस्ट्री साथे जोड़ाये लाएक अगत्याना समाचार I hope कि तमने समझन बड़ी हशे धर एक टॉपिक ने डिटेल मा समझवानी कोशिश कर जो अगर कोई डाउट छे तो तमने मने पूछी शको छो तियां सुधी stay home stay safe thank you